कानपुर में बुंदेलखंड क्षेत्रीय कार्यालय के शुभारंभ के पहले सपा नेता अर्पित यादव ने बैनर लगाकर विरोध किया। आपको बता दें कि सपा नेता ने आरोप लगाते हुए कहा कि सपा सरकार में खाली कराई गई अस्पताल के लिए जमीन पर बीजेपी ने अपना कार्यालय बनवा लिया है। वहीं उन्होंने बीजेपी पर आरोप लगाते हुए कहा कि कानपुर का बुंदेलखंड क्षेत्रीय कार्यालय करोड़ों की लागत से बनकर तैयार हुआ है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा आज कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्रीय कार्यालय का शुभारंभ करेंगे। तो ऐसे में आपको बता दें, कानपुर के दौरे पर आज जेपी नड्डा रहने वाले हैं, उनके साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी रहेंगे, लेकिन शुभारंभ से पहले ये विरोध शुरू हो गया है। दरअसल आपको बता दें, आज बीजेपी कार्यालयों का कुछ कार्यालयों का जाकर उद्घाटन जेपी नड्डा करेंगे, लेकिन कुछ का वर्चुअली तौर पर उद्घाटन करेंगे। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं बीजेपी कार्यालय की, लेकिन इसके बाहर पोस्टर लगा दिया गया है, सपा सरकार की तरफ से लगाया गया है और सपा के नेता ने बैनर लगाकर ये विरोध किया है। दरअसल सपा की तरफ से कहा जा रहा है कि ये जमीन जो है अस्पताल के लिए दी गई थी, जिसपे बीजेपी ने अपना ये कार्यालय बना लिया है। और ऐसे में आपको बता दें कि सपा की तरफ से कहा जा रहा है कि सरकार में खाली कराई गई, उनकी सरकार में ये जमीन खाली कराई गई थी और अस्पताल के लिए जमीन पर बीजेपी ने अपना कार्यालय बनवा लिया है। ज्यादा जानकारी के साथ कानपुर से हमारे संवाददाता आशीष अवस्थी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आशीष, जिस तरह से आज जेपी नड्डा, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कानपुर पहुंच रहे हैं, उनका दौरा है और बीजेपी कार्यालय का वो उद्घाटन करेंगे, लेकिन उससे पहले सपा का ये विरोध सामने आ रहा है।
जी बिल्कुल, देखिए पारुल, आज कानपुर में जेपी नड्डा और सीएम योगी आदित्यनाथ जो है कानपुर में आगमन उनका होना है और वो कानपुर का जो कानपुर बुंदेलखंड बीजेपी का कार्यालय बनाया गया है उसका शुभारंभ आज वो करेंगे। इसके साथ ही जो बूथ अध्यक्षों की मीटिंग है वो भी साथ में करेंगे। लेकिन सुबह 5 बजे समाजवादी पार्टी के नेता अर्पित यादव द्वारा एक बैनर कार्यालय के बाहर लगा दिया गया।
जी
उस पर साफ तौर पर लिखा गया है कि मोरंग मंडी की जमीन है और मोरंग मंडी की जमीन इसलिए खाली कराई गई थी कि इस पर एक भव्य जो है आम जनता के लिए एक अस्पताल बन सके, लेकिन अस्पताल तो अब तक नहीं बन सका, लेकिन उससे पहले जो है बीजेपी का कार्यालय बनकर तैयार हो गया। इस बात को लेकर जो है अर्पित यादव ने यहाँ पर जो है एक बैनर लगाया हुआ है और अपना विरोध भी दर्ज कराया है। जी
बिल्कुल आशीष, और देखिए आज जेपी नड्डा कई बीजेपी के कार्यालयों का उद्घाटन करेंगे, लेकिन जिस तरह से यहां पर अब ये सपा का विरोध किया जा रहा है, बैनर लगा दिया गया है, पुलिस प्रशासन की तरफ से क्या कुछ किया गया है इस पूरे मामले को लेकर?
बिल्कुल, देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि अब तक जब भी सीएम योगी कानपुर आते थे उससे पहले समाजवादी पार्टी के कुछ नेता और कांग्रेस के कुछ नेताओं को नजरबंद कर दिया जाता था। वो नजरबंद इसलिए किया जाता था कि ये लोग विरोध ना दर्ज करा पाए। लेकिन इस बार जो समाजवादी पार्टी के नेताओं ने जो उन्हें कानपुर पुलिस प्रशासन को गच्चा दे दिया है, क्योंकि सुबह 5 बजे जाकर उन्होंने जब सभी लोग सो रहे थे, बीजेपी पार्टी के नेता लोग सो रहे थे, उसी समय जाकर जो है उसने बैनर टांग कर अपना विरोध दर्ज कराया।
जी
यानी कहीं ना कहीं एक पुलिस प्रशासन की बड़ी चूक भी नजर आ रही है इस पर। जी
बिल्कुल, पुलिस प्रशासन के आशीष ये चूक तो है ही, लेकिन ये सपा की तरफ से सोची समझी साजिश भी है, क्योंकि जिस तरह से अभी आपने भी बताया कि पहले ही इस तरह के दौरे को देखते हुए सपा के कुछ नेताओं को नजरबंद कर दिया जाता था, तो इसीलिए कि उन्हें नजरबंद कर दिया जाएगा, इसीलिए इस तरह का विरोध जो है सुबह सुबह 5 बजे किया गया।
बिल्कुल, देखिए ये राजनीति है, राजनीति में मौका कोई चूकना नहीं चाहता। समाजवादी पार्टी के जो नेता है वो भी अपना मौका गंवाना नहीं चाहते। उन्हें पता था कि शाम सुबह 7 से 8 बजे के बीच में उन्हें नजरबंद कर दिया जाएगा, इसीलिए इस पूरे मौके का फायदा उठाते हुए सुबह 5 बजे ही उन्होंने जाकर बैनर टांग दिया। जिस समय सभी लोग सो रहे थे उस समय जाकर बैनर टांग दिया गया, बाकायदा इसका वीडियो बनाया गया और शेयर भी किया गया। यानी कहा जा सकता है कहीं ना कहीं एक सोची समझी रणनीति के तहत जो है समाजवादी पार्टी ने बीजेपी कार्यालय पर अपना बैनर टांग कर विरोध दर्ज कराया है। जी।
जी चलिए ठीक है आशीष, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो कानपुर का ये पूरा मामला है जहां पर आपको बता दें कि आज जेपी नड्डा और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ वहां पर पहुंच रहे हैं। बीजेपी कार्यालय का तस्वीरें जो आप देख रहे हैं, इसी बीजेपी कार्यालय का शुभारंभ आज जेपी नड्डा करेंगे, लेकिन उससे पहले ये विरोध शुरू हो गया है। दरअसल सपा के कुछ नेता वहां पर पहुंचे, उन्होंने पोस्टर लगाया और ये कहना है कि सपा की सरकार में ये सरकारी जमीन खाली कराई गई थी अस्पताल बनवाने के लिए, लेकिन बीजेपी ने इसमें अपना कार्यालय बनवा लिया है। पीएम नरेंद्र मोदी ने हाल ही में 3 कृषि कानून को वापस लेने का फैसला किया है। एक तरफ जहां उनके इस ऐतिहासिक फैसले का पूरा देश के किसानों ने स्वागत किया, वहीं बीजेपी किसान मोर्चा आज ट्रैक्टर रैली निकालेगी। आपको बता दें कि तीनों कृषि कानून वापस लेने के बाद आज की ट्रैक्टर रैली को देखना काफी दिलचस्प होगा। जानकारी के अनुसार ये रैली दोपहर 12 बजे बागपत जोहड़ी से शुरू होकर तहसील में समाप्त हो जाएगी और रैली में सांसद डॉक्टर सत्यपाल सिंह और बीजेपी किसान मोर्चा के प्रदेश उपाध्यक्ष और भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र दिल्ली के डायरेक्टर रामकुमार सहरावत भी मौजूद रहेंगे और किसानों को सरकार की तरफ से संचालित योजनाओं की जानकारी देंगे। ऐसे में आपको बता दें कि uttar pradesh में आने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर सभी पार्टियां एक्टिव हो चुकी हैं। इस बीच बीजेपी किसान मोर्चा ने भी चुनावी तैयारियों के तहत जिले में बीजेपी का किसान मोर्चा ट्रैक्टर रैली का आयोजन किया है और इसी कड़ी में बागपत जिले में आज ट्रैक्टर रैली का ये आयोजन किया जा रहा है। आपको बता दें कि बड़ौत शहर में बीजेपी के किसान मोर्चा के प्रदेश महामंत्री सत्येंद्र तुगाना ने कहा कि ये रैली सभी जिलों में अलग अलग दिन निकाली जाएगी।
तीनों कृषि कानूनों की वापसी के बाद अब केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी की गिरफ्तारी पर तकरार शुरू हो गई है। भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है। आपको बता दें कि अजय मिश्रा का विरोध करते हुए उन्होंने कहा कि अगर लखीमपुर में चीनी मिल के उद्घाटन में टेनी पहुंचते हैं तो आंदोलन किया जाएगा। आपको बता दें कि लखीमपुर में एक चीनी मिल का उद्घाटन होना है, जिसमें केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होने वाले हैं। ऐसे में चीनी मिल के प्रस्तावित उद्घाटन का जिक्र करते हुए राकेश टिकैत ने कहा कि अगर टेनी चीनी मिल का उद्घाटन करने पहुंचेंगे तो उस चीनी मिल में कोई गन्ना नहीं ले जाया जाएगा, बल्कि किसान गन्ना जिलाधिकारी के कार्यालय ले जाएंगे, चाहे उन्हें कितना भी नुकसान क्यों ना हो। तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो है विरोध अभी भी अजय मिश्रा के खिलाफ होता हुआ नजर आ रहा है। किसानों की तरफ से मोर्चा जो है अजय मिश्रा के खिलाफ खुला हुआ है। आपको बता दें कि राकेश टिकैत ने बड़ा ऐलान किया है कि जो लखीमपुर में चीनी मिल का उद्घाटन होना है, अगर वहां अजय मिश्रा पहुंचेंगे तो एक आंदोलन किया जाएगा। हरदोई के सवाजपुर में दिव्यांगों को ट्राईसाइकिल का वितरण करने पहुंचे हैं मंत्री जितिन प्रसाद ने कहा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में लगातार मजबूत हो रहा है देश और राष्ट्र की मजबूती के लिए प्रधानमंत्री मोदी काम कर रहे हैं। वहीं uttar pradesh की मजबूती के लिए और विकास के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ निरंतर काम कर रहे हैं। किसान बिल वापस लेने का जो सरकार ने फैसला लिया है, सरकार उसके प्रति कटिबद्ध है। वहीं आगे जितिन प्रसाद ने कहा कि एक दल छोड़कर वो बीजेपी में पहुंचे और उनका सौभाग्य है कि पूरी पार्टी परिवार ने उनका स्वागत किया और उनको सम्मान भी दिया।
कोशिश यही है जो मुझे बताया गया कि ये सक्षम जो संगठन है, जो विचार है, वो जरूरतमंद लोगों की मदद, उनकी सहायता, और ये कोई एहसान नहीं, ये एक सोच है, एक विचार है जो इस देश को मजबूत करने की ओर बढ़ती है और राष्ट्र को और प्रबल बनाने की ओर अपना योगदान देती है। और ये आप लोग भली भांति जानते हैं, क्योंकि सब आस पड़ोस से होंगे, कि मुझे भी अभी कुछ ही दिन हुए हैं जब मैंने एक दल छोड़ के भारतीय जनता पार्टी का हाथ थामा है और उसके नेतृत्व में के मुझे आशीर्वाद दिया है। मैं अपना सौभाग्य समझता हूं।
गोंडा में विद्युत विभाग में तैनात संविदा कर्मी लगातार अपनी मांगों को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। मांग पूरी न होने पर विद्युत संविदा कर्मी 2 दिवसीय भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं। आपको बता दें कि संविदा कर्मचारियों का आरोप है कि लगातार उच्च अधिकारियों को शिकायत करने के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई है, केवल आश्वासन ही दिया गया। स्थानीय विद्युत विभाग प्रशासन केवल हठ धर्मिता अपना रहा है। अगर हमारी मांगे पूरी नहीं हुई तो हम उग्र आंदोलन करेंगे। हम लोग कानून के तहत अपनी मांग मनवाने के लिए भूख हड़ताल कर रहे हैं और भूख हड़ताल के दौरान विद्युत उपभोक्ताओं के लिए जो जरूरी सेवा है उसे भी देने में पीछे नहीं है। तो गोंडा का ये पूरा मामला है जहां पर विद्युत कर्मचारियों की भूख हड़ताल आप देख सकते हैं। 2 दिवसीय भूख हड़ताल उन्होंने रखी है। शिकायत देने पर भी कोई सुनवाई नहीं हो रही, इस तरह के आरोप उनके तरफ से लगाए जा रहे हैं। तस्वीरें भी देख सकते हैं कि किस तरह से विद्युत कर्मचारी भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं और उन्होंने कहा कि अगर हमारी मांगे पूरी नहीं होंगी तो हम बड़ा आंदोलन करेंगे और इस तरह से हम भूख हड़ताल तो कर रहे हैं, लेकिन वो विद्युत उपभोक्ताओं के लिए जो जरूरी सेवा है उसे भी हम देने से पीछे नहीं हट रहे हैं।
ये हमारी 19 सूत्री मांगे थी, अभी 12 सूत्री मांगों पे हम सप्तम चरण में आज क्रमिक अनशन पर 2 दिवसीय 48 घंटे का कार्य बहिष्कार है, जिस पर हम इस चरण को सफल बनाने के लिए बैठे हुए हैं। इससे पहले 6 चरण हमारे पूरे हो चुके हैं। पिछले महीने 11 तारीख से हम लोग आंदोलनरत हैं, जिसमें अभी भी हम लोग ने परिचालकीय ड्यूटी को छोड़कर ही, जो अति आवश्यक सेवा मानी जाती है हमारे संवर्ग की, उसको छोड़कर ही अपने सारे आंदोलन और क्रमिक अनशन कर रहे हैं। और इसके बाद भी यदि प्रबंधन हमें विवश करेगा, हमारी मांगों पर कोई सकारात्मक पहल नहीं करेगा, तो हमें फिर संपूर्ण कार्य बहिष्कार करना पड़ेगा।
ये अगर आपकी मांग पूरी नहीं होती तो और आगे आप क्या कर सकते हैं?
सप्तम चरण के बाद 29 तारीख से अभी ये 48 घंटे का कार्य बहिष्कार 24 तारीख 10 बजे तक रहेगा।
चलिए गोंडा से ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता राजमंगल सिंह हमारे साथ जुड़ चुके हैं। राजमंगल सिंह, जिस तरह से ये विद्युत कर्मचारियों का भूख हड़ताल देखी जा रही है, क्या कुछ उनकी मांगे हैं और क्या कुछ अब ये आगे करने वाले हैं?
जी बिल्कुल, आपको बता दें पारुल, जिस तरह से गोंडा में मंडलीय कार्यालय है, मंडलीय कार्यालय के प्रांगण में ये लोग भूख हड़ताल पे बैठे हुए हैं और इनका कहना है कि ये पिछले 29 तारीख से लगातार ये हड़ताल पर हैं, लेकिन आज तक इनका शुद्ध हाल लेने के लिए कोई भी अधिकारी नहीं आया और इनकी जो 17 सूत्रीय मांगे हैं उन मांगों को भी नहीं सुना जा रहा है।
जी
सरकार नजरअंदाज कर रही है, प्रशासन नजरअंदाज कर रहा है, जबकि इनका साफ तौर पर कहना है कि हम जूनियर इंजीनियर से एक ग्रेड नीचे हैं तो हमारी सैलरी इतना क्यों कम है। इस चीज को लेकर के ये बैठे हुए हैं और हालांकि अगर देखा जाए तो जरूरत से ये हर लोग के खड़े भी रहते हैं और जो समुचित व्यवस्था है बिजली विभाग की वो इन्हीं के जिम्मे होती है पूरी।
जी
कभी भी रात हो चाहे दिन हो, ये बिल्कुल अपनी निष्ठा से लगे रहते हैं।
जी
तो इस हिसाब से देखा जाए तो कहीं ना कहीं पे ये प्रशासन की और शासन की कहीं ना कहीं कमी नजर आ रही है। फिर भी हड़ताल पर होने के बावजूद भी ये लोग अपने अपने सब स्टेशन पे एक एक लोगों को छोड़ के आए हैं कि कहीं भी एक विद्युत व्यवस्था में किसी तरह की दिक्कत किसी जनता को ना होने पाए, इस चीज का ध्यान रखते हुए ये लोग अनशन पर बैठे हैं।
जी बिल्कुल राजमंगल, और क्या को इनकी तरफ से विद्युत विभाग में कोई ज्ञापन दिया गया है?
पारुल
क्योंकि जिस तरह से अभी आपने बताया कि 17 सूत्रें इनकी मांगे हैं और लगातार ये लोग अपनी आवाज उठा रहे हैं लेकिन कोई भी सुनवाई नहीं हो रही, क्या इनकी तरफ से ज्ञापन भी दिया गया था अभी तक?
जी, ज्ञापन इन्होंने बनाया है, ज्ञापन बना के रखे हैं, लेकिन अगर ज्ञापन लेने के लिए कोई अधिकारी आज तक इनके समक्ष नहीं आए, जबकि ये मंडल कार्यालय है, यहाँ पर विद्युत विभाग के आला अधिकारी सब आते हैं, लेकिन कोई भी इनके तरफ ध्यान आकर्षित नहीं करता है, सीधे अपने ऑफिस में जाते हैं और वापस चले जाते हैं। इनकी तरफ कोई देखता भी नहीं है। इनका साफ तौर पर यह आरोप है कि हम इस जगह पे बैठे हैं, यहाँ पर यहाँ के प्रशासनिक अधिकारी को आना चाहिए, हमें जो बातें हैं सुननी चाहिए और ऊपर तक पहुंचानी चाहिए, लेकिन कोई इनकी बातों को बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहा है, सब नजरअंदाज कर रहे हैं।
जी
जी।
जी चलिए ठीक है राजमंगला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो गोंडा का ये पूरा मामला है जहां पर विद्युत कर्मचारी भूख हड़ताल करने को मजबूर हैं। आपको बता दें कि शिकायत लगातार इनकी तरफ से देने के बाद भी इनकी कोई सुनवाई करने को तैयार नहीं है, इसीलिए ये अब भूख हड़ताल पर बैठने को मजबूर हो गए हैं। सीतापुर में सोशल मीडिया पर अध्यापक को लात घूसा चप्पलों से मारते हुए एक वीडियो तेजी के साथ वायरल हो रहा है। जब इस संबंध में जांच पड़ताल की गई तो पता चला कि मामला सीतापुर के थाना मछेरहटा कस्बे का है, जहां पर एक शिशु विद्या मंदिर में प्रधान अध्यापक पर छेड़छाड़ का आरोप लगाकर ग्रामीणों ने प्रधान अध्यापक को जमकर मारा पीटा। यही नहीं, एक महिला टीचर को भी लात घूसे चप्पलों से मारने का वीडियो सामने आया। वहीं परिजनों का आरोप है कि उनकी लड़की के साथ प्रधान अध्यापक छेड़छाड़ कर रहे थे और जब इस संबंध में प्रधान अध्यापक से बात की गई तो उन्होंने बताया कि वो 21 सालों से इसी स्कूल में सेवा दे रहे हैं और सभी बच्चों को अपने बच्चों की तरह मानते हैं, क्योंकि वो 45 साल के हैं और लड़की 11 साल की है जो कि स्कूल में आई थी। प्रधान अध्यापक ने आगे बताते हुए कहा कि जब उन्होंने मासूम से उसकी मां का नाम पूछा रजिस्टर में नाम दर्ज करने के लिए, तो मां का नाम सुनते ही वो रोने लगी क्योंकि उसकी मां नहीं है। जब प्रधान अध्यापक ने मासूम को शांत कराने की कोशिश की तो किसी ने ग्रामीणों ने इसकी सूचना दे दी और जिसके बाद गांव वालों ने प्रधान अध्यापक की जमकर पिटाई कर दी। वहीं इस संबंध में पुलिस जांच पड़ताल में जुट गई है। तो तस्वीरें भी देख सकते हैं आप, सीतापुर का ये पूरा मामला है।
चलिए ज्यादा जानकारी के साथ सीतापुर से हमारे संवाददाता शिवराज सिंह हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शिवराज, जिस तरह से प्रधान अध्यापक को पीटने का मामला सामने आया है, वीडियो सामने आया है, क्या ये पूरा मामला है और क्या कुछ इसमें अपडेट है?
जी देखिए, आपको बिल्कुल बताना चाहूंगा पारुल, ये थाना मछरेहटा इलाके का मामला है जहां पे एक प्रधानाध्यापक पर छेड़छाड़ का आरोप लगाकर जो ग्रामीणों ने उसकी जमकर पिटाई की है।
जी।
पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होते ही पुलिस ने जो आरोपी है उसको गिरफ्तार कर लिया है। और बात की जाए जो प्रधानाध्यापक से जो बात की गई तो उनका साफ तौर पे कहना था, बच्चे की मां का नाम पूछने पर बच्ची रोने लगी, बस इसी को लेकर बच्ची को छिपाने लगे और किसी ने गांव वाले ने परिजनों को और गांव ग्रामीणों को आक्रोशित कर दिया और ताकि वो लोग आकर हमला उन्होंने कर दिया, जिसमें एक टीचर है उसको भी, महिला टीचर को भी ग्रामीणों ने चप्पल जूतों से पीटा है।
जी। जी। जी।
और पुलिस इस मामले में पूरी तरीके से छानबीन कर रही है क्या पूरा मामला था।
जी बिल्कुल शिवराज, और जिस तरह से अभी ये जो जानकारी मिल रही है और आपने भी बताया कि ग्राम प्रधान पर आरोप लग, माफ कीजिएगा, प्रधान अध्यापक पर आरोप लग रहा है कि बच्ची के साथ छेड़छाड़ की, तो पिछले काफी लंबे समय से वो स्कूल में अपनी सेवाएं दे रहे थे, तो क्या इस तरह का आरोप पहले भी उन पर लग चुका है?
नहीं, इस तरीके का देखिए उनका साफ तौर पे कहना 20 सालों से इसी स्कूल में जो सेवा दे रहा हूं और आज तक किसी तरीके का कोई आरोप उन पर नहीं लगाया गया है। और सूत्रों की माने तो ये भी है कि जो एक दूसरा विद्यालय खुला है कि उन लोगों की मतलब इसमें कि पूरी तरीके से मिली भगत से उनको जानबूझकर फंसाया जा रहा है।
जी। जी, और जो मासूम बच्ची के परिवार वाले हैं उनकी तरफ से क्या कुछ कहना है?
परिवार वाले देखिए अभी बात चल रही है कि उनके आपस में कि हो सकता है कि इसमें सुलह समझौता भी किया जा सकता है।
चलिए ठीक है शिवराज, आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो सीतापुर का ये पूरा मामला है जहां पर आपको बता दें प्रधान अध्यापक पर बच्ची से छेड़छाड़ करने का आरोप लगा है और ऐसे में जब ग्रामीणों को इसकी सूचना मिली तो ग्रामीणों ने वहां पर पहुंचकर प्रधान अध्यापक को जमकर पीट दिया और इतना ही नहीं, इसका वीडियो भी वहां पर किसी ने बना लिया जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आप भी देख सकते हैं किस तरह से प्रधान अध्यापक को जमकर पीटा जा रहा है। आपको बता दें कि प्रधान अध्यापक की जमकर पिटाई कर दी गई। वहीं इस संबंध में पुलिस जांच पड़ताल में जुटी हुई है। देश में एक और जहां युद्ध स्तर पर रिकॉर्ड वैक्सीनेशन के दावे किए जा रहे हैं, वहीं इन दावों की पोल स्वास्थ्य महकमा के सिस्टम खोल रहे हैं। वैक्सीनेशन से जुड़ी अजीबोगरीब खबर प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री के गृह जनपद सिद्धार्थनगर से सामने आई है, जहां 4 महीने पहले जून में मर चुके व्यक्ति को दूसरी डोज तक लगा दी गई।
आपको बता दें, लोटन सीएचसी में इस तरह के दो मामले सामने आए हैं, जिससे ये साफ हो रहा है कि टीकाकरण की फीडिंग में कुछ गड़बड़ है। लोटन क्षेत्र के एक व्यक्ति के मोबाइल फोन में आए मैसेज में एक बुजुर्ग को वैक्सीन की दूसरी डोज लगाने का जिक्र है, जिसकी मृत्यु पहले ही हो चुकी है। इस क्षेत्र में एक और व्यक्ति परेशान है और उन्होंने वैक्सीन की दूसरी डोज नहीं लगवाई है, लेकिन उनके मोबाइल फोन पर इसकी दूसरी डोज के वैक्सीनेशन का मैसेज आ गया और परिजन परेशान है कि 4 महीने पहले उनके मृतक नाना जी का टीकाकरण आखिर कैसे हो गया। तो सिद्धार्थनगर का ये पूरा मामला है, जहां पर वैक्सीनेशन के दावों की ये पोल खुलती हुई नजर आ रही है।
हाँ, ये मेरे संज्ञान में आया और इस पर मैं इंक्वायरी आदेश कर दिया हूँ और जो भी इसमें दोषी है उस पर हम कार्रवाई करें। कहीं ऐसा टेक्निकल फॉल्ट से या किससे हुआ ये देखकर जो भी उचित होगा मैं इस पर करूँ।
ये हमारे नाना हैं जिनको कोरोना की पहली डोज 4 अप्रैल को दी गई और उनकी मृत्यु करीब एक महीने बाद जून में हो जाती है, 10 जून को। और फिर उनके मृत्यु के बाद मैं चकित रह गया कि जब हमारे मोबाइल पे मैसेज आता कि इनको कोविड की जो है दूसरी डोज भी दे दी गई।
हाँ, हमारे पति को बड़े भाई थे, उन अप्रैल में उनकी मृत्यु हो गई। उनके मरने के बाद ही उनको 4 महीने के बाद दूसरा वैक्सीन लगाया गया। ये सब कैसे हुआ हम लोग को तो खुद समझ में नहीं आ रहा है। ऐसा ही होता रहेगा तो कितना हानि होगी देश में, कितना इस सब अफसोस की बात है कि वो मर चुके 4 महीना के बाद भी टीका लग के।
चलिए, सिद्धार्थनगर से अनंत मिश्रा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अनंत, जिस तरह से सरकार तो एक तरफ कह रही है कि हमने रिकॉर्ड वैक्सीनेशन करा लिया, 100 करोड़ से ज्यादा वैक्सीन की डोजें लोगों को लगा दी गई है, लेकिन दूसरी तरफ सिद्धार्थनगर से एक ऐसी भी तस्वीर आती है कि मृतक इंसान को दूसरी डोज लगा दी जाती है। चलिए, शायद संपर्क नहीं हो पा रहा है, दोबारा से संपर्क करने की कोशिश करेंगे। तो सिद्धार्थनगर का ये पूरा मामला है जहां पर वैक्सीनेशन के दावों की पोल खुलती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें, मृतक को ही वैक्सीन लगा दी गई और ऐसे में सरकार एक तरफ दावा कर रही है कि 100 करोड़ से ज्यादा वैक्सीन लोगों को लगा दी गई, वैक्सीनेशन जो है वो रिकॉर्ड तोड़ किया जा रहा है, ज्यादा संख्या में लोगों को वैक्सीन लगाई जा रही है, लेकिन दूसरी तरफ ही सरकार के दावों की पोल खुलती हुई कहीं ना कहीं ये नजर आ रही है। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.